तो दोस्तों टारगेट प्लेयर सीरीज की ये हमारी सेकंड वीडियो है। इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन बार की चैंपियन पटना पायरेट्स के बारे में, किन खिलाड़ियों की टीम ऑक्शन टेबल पर टारगेट करेगी, क्या इनकी Auction strategy रहने वाली है, कितने पैसे इनके पर्स में बचे हुए हैं रिटेंशन के बाद, किन खिलाड़ियों पर ये एफबीएम कार्ड यूज करेंगे ऑक्शन टेबल के ऊपर, इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी के शुरुआत करते हैं एक और नई वीडियो की। तो पहले हम बात करते हैं यहाँ पर पटना पायरेट्स की टीम के प्री ऑक्शन स्क्वाड के बारे में। तो टीम ने ऑक्शन से पहले अपने स्क्वाड में टोटल दस खिलाड़ियों को ऐड किया है, जिनमें छह रेडर और चार डिफेंडर है। बात करते हैं यहाँ पर पहले रेडर्स की, तो पहले खिलाड़ी संदीप कुमार, देन यहाँ पर नाम आता एम सुधाकर का, उनके बाद यहाँ पर नाम आता कुणाल मेहता का, चौथे खिलाड़ी यहाँ पर साहिल पाटिल, पांचवें प्लेयर यहाँ पर दीपक जागलान और छठे खिलाड़ी है अयान जो कि लेफ्ट साइड के रेडर है। बात करें यहाँ पर टीम के डिफेंडर्स की, तो पहले खिलाड़ी है मनीष कुमार जो कि लेफ्ट कवर के डिफेंडर है, देन यहाँ पर नाम आता है अभिनंद सुभाष का, ये भी लेफ्ट कवर के डिफेंडर है। तीसरे खिलाड़ी है नवदीप जो कि राइट कॉर्नर के खिलाड़ी है, तो वही चौथे प्लेयर है अंकित जागलान, ये लेफ्ट कॉर्नर के खिलाड़ी है। इनको यहाँ पर टीम ने चौंतीस पॉइंट पैंसठ लाख रुपए में अपने स्क्वाड में रिटेन किया है। तो बात करते हैं यहाँ पर पहले रेडर्स की, तो टीम के पास अच्छे खासे रेडर दिखाई दे रहे हैं, सभी खिलाड़ी बहुत ही यंग और टैलेंटेड है। एम सुधाकर जो कि लेफ्ट साइड के रेडर है, इन्होंने पिछले साल पटना पायरेट्स की टीम के लिए बड़ी अच्छी रेडिंग की थी। अपने खेल के उन्नीस मुकाबलों में इन्होंने एक सौ सात रेड पॉइंट हासिल किए थे और सचिन तंवर का बड़ा ही बेहतरीन साथ दिया था। बात करें संदीप कुमार और कुणाल मेहता की, तो दोनों खिलाड़ी बड़े यंग और शानदार है। पिछले साल भी ये पटना पायरेट्स की टीम का हिस्सा थे, इनके पास बड़ा अच्छा टैलेंट है और इस बार यहाँ पर पटना पायरेट्स की टीम इनको पिछले साल के मुकाबले ज़्यादा चांसेस देगी। साहिल पाटिल और दीपक जागलान बड़े अच्छे रेडर है। पटना के लिए एन में प्लेयर टू वॉच आउट होंगे अयान जो कि लेफ्ट साइड के रेडर हैं। अब हम बात करते हैं डिफेंस के बारे में, तो यहाँ पर चार डिफेंडर है पटना की टीम में ऑक्शन से पहले। पहले खिलाड़ी मनीष कुमार जो कि लेफ्ट कवर खिलाड़ी है, तो इन दूसरे अभिनंद सुभाष ये भी लेफ्ट कवर खिलाड़ी है। तो पटना की टीम यहाँ पर ऑक्शन टेबल पर शायद किसी लेफ्ट कवर डिफेंडर को टारगेट करे, क्योंकि मनीष कुमार पिछले साल बड़ा अच्छे खेले थे पटना पायरेट्स के लिए, तो वही इनके बैकअप में होंगे अभिनंद सुभाष। तो बात करें यहाँ पर राइट कवर पोजीशन के खिलाड़ी की, तो टीम यहाँ पर ऑक्शन में राइट कवर के खिलाड़ियों को जरूर टारगेट करेगी। बात करें यहाँ पर कॉर्नर्स की, तो राइट कॉर्नर के ऑप्शन में यहाँ पर टीम के पास नवदीप है जो कि एक यंग कॉर्नर खिलाड़ी है, तो टीम यहाँ पर ऑप्शन में किसी एक्सपीरियंस कॉर्नर खिलाड़ी को टारगेट करेगी। बात करें लेफ्ट कॉर्नर की पोजीशन के लिए, तो वहाँ पर टीम के पास अंकित जागलान, इन्होंने सीजन टेन में पटना की टीम के लिए बड़ा ही शानदार डिफेंस किया था। अपने खेल के तेईस मुकाबलों में इन्होंने छियासठ टैकल पॉइंट हासिल किए थे। तो टीम यहाँ पर ऑक्शन टेबल पर कोई शानदार बैकअप खिलाड़ी इनका देख सकती है, लेकिन यहाँ पर मैन डिफेंस में टीम के साथ यही उतरने वाले हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पर टीम के Purse Balance के बारे में, तो पटना की टीम ने यहाँ पर अपने स्क्वाड में दस खिलाड़ियों को रखा ऑक्शन से पहले, तो टीम ने यहाँ पर इन खिलाड़ियों को अपने स्क्वाड में रखने के लिए पैसे स्पेंड किया वन पॉइंट फोर वन करोड़ और टीम का जो रिमेनिंग Purse Balance है वो है थ्री पॉइंट फाइव नाइन करोड़। जी हाँ दोस्तों, पटना पायरेट्स की टीम के पास लगभग यहाँ पर साढ़े तीन करोड़ रुपए होंगे ऑक्शन टेबल पर खर्च करने के लिए।
बात करें यहाँ पर एफबीएम कार्ड्स के बारे में तो टीम ने यहाँ पर दो इलाइट प्लेयर को रिटेन किया है। तो टीम के पास यहाँ पर तीन एफबीएम कार्ड होने वाले हैं उनके पुराने खिलाड़ियों पर खर्च करने के लिए pro kabaddi Season 11 के ऑक्शन में। अब हम बात करते हैं यहाँ पर टारगेट खिलाड़ियों के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर कॉर्नर्स की। यहाँ पर दोस्तों लेफ्ट कॉर्नर के लिए टीम के पास अंकित जागलान है, तो टीम यहाँ पर बैकअप के तौर पर दो खिलाड़ियों को टारगेट कर सकते हैं मेरे हिसाब से। पहले खिलाड़ी होंगे मोहित कलेर, जो कि सीजन टेन में हरियाणा टीम का हिस्सा थे। इन्होंने यहाँ पर अपने खेल के बाईस मुकाबलों में टीम के लिए सैंतालीस टैकल पॉइंट हासिल किए थे। ये बहुत ही अच्छे यंग और अग्रेसिव डिफेंडर है। टीम इनको एज ए बैकअप अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है। बात यहाँ पर दूसरे खिलाड़ी की तो होने वाले अमन अंतिल, ये भी खिलाड़ी सीजन टेन में बेंगलुरु बुल्स की टीम का हिस्सा थे। इनको इतने ज़्यादा मौके नहीं मिले, लेकिन अपने खेल के तेरह मुकाबलों में इन्होंने भी बुल्स की टीम के लिए बाईस टैकल पॉइंट हासिल किए थे। ये बहुत ही एक्सपीरियंस और शानदार डिफेंडर है और लगातार कई सीजन से pro Kabaddi में खेल रहे हैं। अब हम बात करते हैं आप राइट कॉर्नर्स के डिफेंडर की, जिनको टीम ऑक्शन टेबल पर टारगेट कर सकती है। तो पहले खिलाड़ी होने वाले साहुल कुमार, ये लगातार दो सीजन से जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम का हिस्सा थे, लेकिन इस बार इनको टीम ने रिलीज कर दिया है। इन्होंने यहाँ पर जयपुर की टीम के लिए अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। सीजन टेन के अंदर भी अपने खेल के इक्कीस मुकाबलों में शानदार कॉर्नर खिलाड़ी को उनतालीस टैकल पॉइंट हासिल हुए थे। इनको टीम यहाँ पर अपने स्क्वाड में as a experience defender add कर सकती है। बात के दूसरे कॉर्नर खिलाड़ी की जिनको टीम अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है तो होने वाले क्रिशन धुल। जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर क्रिशन धुल हमें पटना पायरेट्स की टीम की जर्सी में नजर आ सकते हैं। या तो टीम इनके ऊपर एफबीएम कार्ड यूज करेगी या फिर इनको अच्छे प्राइस में अपने स्क्वाड में शामिल करेगी। इन्होंने यहाँ पर पटना पायरेट्स की टीम के लिए सीजन टेन में बड़ी शानदार परफॉर्मेंस दी थी। अपने खेल के चौबीस मुकाबलों में इन्होंने चौहत्तर टैकल पॉइंट हासिल किए थे। तो टीम यहाँ पर इनको हर हाल में एक बार फिर अपने स्क्वाड में शामिल करना चाहेगी। अब हम बात करते हैं यहाँ पर टारगेट कवर खिलाड़ियों के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों लेफ्ट कवर के लिए पटना पायरेट्स की टीम के पास दो बेहतरीन ऑप्शन है। तो टीम यहाँ पर लेफ्ट कवर में शायद ही किसी खिलाड़ी को टारगेट करे, लेकिन यहाँ पर बात करें राइट कवर खिलाड़ियों के बारे में जिनको टीम टारगेट कर सकती है तो पहले खिलाड़ी होंगे सुरजीत सिंह। मेरे हिसाब से यहाँ पर pro Kabaddi के अंदर इनसे बेहतरीन और एक्सपीरियंस डिफेंडर शायद ही अभी फिलहाल कोई खिलाड़ी हो। तो यहाँ पर दोस्तों टीम इनको टारगेट कर सकती है एज ए राइट कवर। ये टीम को यहाँ पर डिफेंस में बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस तो देंगे, साथ ही यहाँ पर दोस्तों इनको टीम एज ए कैप्टन भी अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है। इनको pro Kabaddi और इंटरनेशनल कबड्डी का बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस है। सीजन टेन में खिलाड़ी बेंगलुरु बुल्स की टीम का हिस्सा थे, जहाँ पर अपने खेल के इक्कीस मुकाबलों में इन्हें छप्पन टैकल पॉइंट हासिल हुए थे और इन्होंने यहाँ पर बेंगलुरु बुल्स की टीम की कैप्टनसी भी की थी। बात यहाँ पर सेकंड राइट कवर के ऑप्शन के बारे में तो होंगे रवि कुमार। टीम इनको भी एज ए बैकअप या फिर मैन डिफेंडर के रूप में अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है। सीजन टेन में खिलाड़ी गुजरात की टीम का हिस्सा थे, जहां पर इनको इतने ज़्यादा मौके नहीं मिले, लेकिन ये बड़े एक्सपीरियंस खिलाड़ी है। सीजन दो से अब तक ये pro Kabaddi का हिस्सा रहे हैं। इनको यहाँ पर दोस्तों सीजन टेन में अपने खेल के चार मुकाबलों में सिर्फ चार पॉइंट मिले थे, तो टीम इनको भी यहाँ पर अपने स्क्वाड में ऐड कर सकती है एज ए कवर डिफेंडर। तो ये तो थे वो डिफेंडर जिनको टीम ऑक्शन टेबल पर टारगेट करेगी। अब हम बात करने वाले रेडर्स की, तो जैसा कि मैंने आपको बताया टीम के पास एम सुधाकर और संदीप कुमार है, जो कि टीम के लिए एज ए सेकंड रेडर और थर्ड रेडर का रोल निभा सकते हैं। साथ ही यहाँ पर बैकअप के तौर पर भी अच्छे खासे एनवाईपी खिलाड़ी है। तो टीम यहाँ पर ऑक्शन टेबल पर कुछ बड़े रेडर्स को टारगेट कर सकती है, क्योंकि टीम के पास यहाँ पर अच्छा खासा Purse Balance है। तो पहले खिलाड़ी जिनको टीम टारगेट कर सकती है तो वह भरत हुड्डा। ये खिलाड़ी पिछले कई सीजन से बेंगलुरु बुल्स की टीम का हिस्सा और टीम के लिए शानदार रेडिंग भी की है, लेकिन पिछले साल ये उम्मीद के मुताबिक परफॉर्मेंस नहीं कर पाए, जहां पर इन्होंने अपने खेले गए अठारह मुकाबलों में टीम के लिए सिर्फ एक सौ नौ रेड पॉइंट हासिल किए। इसी के चलते यहाँ पर बेंगलुरु बुल्स की मैनेजमेंट ने इनको रिलीज कर दिया ऑक्शन के लिए। पहली बार हमें भरत हुड्डा दिखाई देने वाले pro Kabaddi के ऑक्शन में। तो यहाँ पर बहुत सी टीमें उनके ऊपर बिड करने वाली है। तो पटना पायरेट्स की टीम भी शानदार रेडर को अपने स्क्वाड में शामिल करना चाहेगी। टीम के पास यहाँ पर अच्छा खासा Purse Balance है, तो टीम यहाँ पर इनको एक करोड़ के आसपास में अपने स्क्वाड में ऐड कर सकती है। बात करें यहाँ पर सेकंड खिलाड़ी की जिनको टीम टारगेट कर सकती है, अगर टीम भरत हुड्डा को अपने स्क्वाड में शामिल नहीं करेगी तो टीम यहाँ पर डेफिनेटली गुमान सिंह को ऐड कर सकती है अपने स्क्वाड के अंदर। गुमान सिंह भी बड़े अच्छे रेडर हैं और लगातार कई सीजन से ये भी u mumba की टीम का हिस्सा है। पिछले साल इस खिलाड़ी ने टीम के लिए अच्छी परफॉर्मेंस की थी। अपने खेल के अठारह मुकाबलों में इन्होंने मुंबा की टीम के लिए एक सौ अड़सठ रेड पॉइंट हासिल किए थे। तो ये भी यहाँ पर पटना पायरेट्स के लिए एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं एज ए मैन रेडर। बात करें यहाँ पर थर्ड ऑप्शन की तो हो सकते हैं मीतू शर्मा, इनको भी टीम यहाँ पर अपने स्क्वाड में ऐड कर सकती है। मीतू यहाँ पर सीजन टेन में दबंग दिल्ली के की टीम का हिस्सा थे। टीम ने इनको यहाँ पर सत्तासी लाख रुपए में अपने स्क्वाड के में शामिल किया था ऑक्शन के अंदर, लेकिन ये उम्मीद के मुताबिक परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। इन्होंने अपने खेले के बाईस मुकाबलों में टीम के लिए सिर्फ सत्तावन रेड पॉइंट हासिल किए, तो टीम ने यहाँ पर इनको रिलीज कर दिया। लेकिन यहाँ पर अब इनको पटना पायरेट्स की टीम शायद ऑक्शन में टारगेट करे एज ए मैन रेडर या फिर टीम के लिए एज ए सेकंड रेडर भी हो सकते हैं। तो ये थे वो सभी खिलाड़ी जिनको यहाँ पर पटना पायरेट्स की टीम pro kabaddi Season 11 के ऑक्शन टेबल पर टारगेट कर सकती है। तो कैसी लगी आपको हमारी प्रेडिक्शंस, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं आप किन खिलाड़ियों के यहाँ पर वापस पटना पायरेट्स की टीम के स्क्वाड में देखना चाहते हैं। अब ये हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल Subscribe करके बेल आइकन को दबा ले कबड्डी से जुड़ी ऐसी शानदार अपडेट पाने के लिए। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।